बच्चों यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज कक्षा नौ की गणित में मैं एक्सरसाइज 3.3 के प्रश्न हल करने जा रहा हूँ। ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिएगा। किस पहला प्रश्न है, किस चतुर्थांश में या किस अक्ष पर बिंदु minus two comma four, three comma minus four, minus one minus one in zero comma one two और minus three comma minus five स्थित हैं। कार्तीय तल पर इनका निर्धारण करके अपने उत्तर का सत्यापन की, सत्यापन कीजिए। अब कार्तीय तल हमें ग्राफ पेपर चाहिए, उसमें मैंने बताया था कार्तीय तल को प्रदर्शित करने के लिए दो दो रेखाएँ खींच, खींचते हैं, क्षैतिज रेखा एक्स अक्ष पर और ऊर्ध्वाधर वाई अक्ष पर खींच करके इन बिंदुओं का स्थान निर्धारित किया जाएगा। इसके लिए ग्राफ पेपर चाहिए। और क्वेश्चन नंबर टू, अक्षों पर दूरी का उपयुक्त पैमाना एकक लेकर नीचे सारणी में दिए गए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए। एक्स की वैल्यू दी है और नीचे वाई की वैल्यू दी है, इनको हमने आलेखित करना है। इसके लिए भी ग्राफ पेपर चाहिए। तो चलते हैं ग्राफ पेपर, ग्राफ में इनको निर्देशित करने के लिए, निर्धारण करने के लिए इन बिंदुओं को। ठीक, ये है ग्राफ पेपर। ठीक, इस ग्राफ पेपर में सबसे राइट हैंड एक्स और left hand side x dash और ऊपर वाई, ठीक है, वाई और वाई वाई डैश, और जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, लंबवत प्रतिच्छेद करती हैं, वो होता है मूल बिंदु। मूल बिंदु की जो निर्देशांक होती है बच्चों, वो ज़ीरो ज़ीरो होती है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है। अब हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड सब प्लस में होता है, one two three four five six, ऊपर को भी सब प्लस में होते हैं, one two three four five six. ठीक, इसके पश्चात नीचे को माइनस में one minus two minus three minus four minus five minus six. ठीक, ये माइनस, ये ऊपर प्लस सिक्स, इधर सिक्स प्लस, इधर माइनस सिक्स और इधर को minus one two minus three minus four minus five minus six.
ये स्थिति है। अब पहले वाले प्रश्न का हल करने पर पहला बिंदु है बच्चों हमारा माइनस टू माइनस टू और फोर। तो माइनस टू तो ये है एक्स अक्ष पर और फोर ये है, तो यहाँ पर ये बिंदु आ जाएगा माइनस टू फोर स्पष्ट रूप से। अब इस, इसको हम ए से इंडिकेट कर दें, ए बिंदु। दूसरा है तीन माइनस वन, दूसरा जो निर्देशांक है हमारे पास तीन और माइनस वन, तो तीन तो ये है और माइनस वन नीचे को आएगा, ये हुआ बी, ठीक, तीन माइनस वन चतुर्थ चतुर्थांश में आएगा प्लस माइनस। मैंने बताया था जैसे यहाँ प्लस प्लस होता है, ठीक, यहाँ माइनस प्लस होता है निर्देशांक, यहाँ माइनस माइनस होता है और यहाँ प्लस माइनस होता है, ठीक। तो इसी हिसाब से फिर तीसरा बिंदु है माइनस वन और जीरो। माइनस वन तो ये है और जीरो जीरो पर तो ये माइनस वन यहाँ पर आया सी बिंदु, माइनस वन और जीरो, ये एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर ये बिंदु है, ये एक्स अक्ष पर। फिर है वन एंड टू, वन और टू यहाँ पर, यह आया सी और यह आ गया डी, वन और टू। फिर है माइनस थ्री और माइनस फाइव, माइनस थ्री ये है और माइनस फाइव ये है, तो ये आ गया ई बिंदु, ठीक है, माइनस थ्री माइनस फाइव। तो बच्चों ये पहले प्रश्न के बिंदुओं को निर्देशित निर्देशित कर दिया गया है। अब इसके जो हल है, तो बिंदु जो पहला है हमारा, ठीक है, माइनस टू और फोर, किस चत यहाँ पर आप लिखेंगे नहीं, आप राइट हैंड में लिखेंगे, ठीक है, अब हम हल लिखेंगे इसका। हल। अब जो ये बिंदु हैं ये कौन-कौन से चतुर्थांश में आएंगे? जैसे हमारे पास माइनस टू और फोर, पहला बिंदु है, किस चतुर्थांश में आया ये? ये आया द्वितीय चतुर्थांश में। किसमें आया? द्वितीय। हमने ग्राफ पेपर में इसको निर्धारित भी किया है, इसका निर्धारण किया है, द्वितीय चतुर चतुर्थांश। ठीक। दूसरा जो बिंदु है हमारे पास थ्री माइनस वन, ये है चतुर्थ में, चतुर्थ चतुर्थांश में। तीसरा है माइनस वन और जीरो, एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर सीधे ये ऑन the line है। वन और टू चौथा, वन टू दोनों प्लस में है, प्रथम प्रथम चतुर्थांश। पांचवा बिंदु है माइनस थ्री माइनस फाइव, तृतीय चतुर्थांश, तृतीय चतुर्थांश। इस तरह से इसको हम इंडिकेट करेंगे और इसका यह हल हुआ। अब दूसरा प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न भी इसी प्रकार है। अब इनको हम बिंदुओं में दर्शा देंगे। Minus two, eight, minus one, seven, zero, one, minus one point two five और वन, थ्री, थ्री, माइनस वन। इस प्रकार से इसमें one, two, three, four, five, पांच बिंदु हैं। हमको इन बिंदुओं को कार्तीय तल पर आलेखित करना है। तो इसके लिए भी ग्राफ पेपर है। एक्स, एक्स डैश, वाई और वाई डैश। यहाँ पर मूल बिंदु ठीक, पहला है माइनस दो और आठ। ठीक, तो इसको भी हम one, two, three, four, five, six, minus one, ठीक है, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, one, two, three, four, five, six, seven, थोड़ा इसको ऊपर बढ़ा देंगे तो ये एट हो जाएगा क्योंकि एट है हमारे पास। ये देखिए यहाँ पर लास्ट, ठीक नीचे को भी हम इसको minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six. तो पहला है हमारे पास माइनस टू और एट, यहाँ पर आ जाएगा माइनस टू एट, द्वितीय चतुर्थांश में आ गया। फिर है माइनस वन और सेवन, यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन और सेवन, ऊपर को प्लस में होता है, लेफ्ट साइड माइनस में, ये मैंने दर्शा दिए हैं ऊपर। फिर है बच्चों जीरो और minus one point two five. अब जीरो तो एक्स अक्ष पर वृद्धि करेगा तो कहीं नहीं है तो मूल बिंदु से नीचे को आ जाएगा माइनस वन पॉइंट टू फाइव। तो दो छोटे बिंदु ये लेकर के इसके बीच में यहाँ पर हम इसको इंडिकेट कर देंगे तो ये हो जाएगा zero minus one point two five. ठीक, फिर है वन थ्री, ये वन है और ये थ्री है, प्रथम चतुर्थांश में आएंगे वन थ्री। ठीक, फिर इसके पश्चात है थ्री माइनस वन, थ्री तो ये है और माइनस वन ये आ जाएगा, तो ये आ गया थ्री माइनस वन। तो इस प्रकार से दूसरे प्रश्न को हम हल करेंगे। इसमें कितने बिंदु हैं? One two three four five, five इसमें जो निर्देशांक है वो इस ग्राफ पेपर पर आलेखित कर दिए गए हैं। ठीक, तो बच्चों इसी प्रकार आप भी अभ्यास करें, ग्राफ को सुस्पष्ट रूप से बनाने का प्रयास करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगली वीडियो में बाद में डाली जाएगी, डालूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।